दोस्तों, क्या आपके भी yt studio में इस तरीके का प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है? यहाँ पर आपका वॉच टाइम दिखाई देता था, यहाँ पर आपका व्यू दिखाई देता था, यहाँ पर डॉलर दिखाई देता था, subscriber दिखाई देता था, लेकिन अब आपके yt studio में यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीके का आपके yt studio का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। सिर्फ यहाँ पर subscriber आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर ना ही आपका वॉच टाइम दिखाई दे रहा है, ना ही आपका व्यू दिखाई दे रहा है, ना ही आपका subscriber दिखाई दे रहे हैं और ना ही आपके यहाँ पर रेवेन्यू दिखाई दे रहा है। यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं यहाँ पर रिफ्रेश भी कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर आपको कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। अगर हम नीचे आते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे एनालिटिक्स पर आते हैं। अगर मैं यहाँ एनालिटिक्स पर क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है। इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिल रहा है। जबकि हम यहाँ पर एनालिटिक्स पर जब क्लिक करते थे तो हमारे yt studio का रियल टाइम व्यू दिखाई देता था, मतलब कि 48 घंटे में आपके यूट्यूब चैनल पर कितना व्यू आया है, 60 मिनट में आपके यूट्यूब चैनल पर कितने व्यू आ रहे हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पर दिखाई देते थे। लेकिन अब यहाँ पर कुछ दूसरा ही दिखाई दे रहा है। यहाँ का कुछ ऑप्शन यहाँ पर गायब हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर रिसर्च का, कंटेंट का, ऑडियंस का, रेवेन्यू का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर कुछ और भी ऑप्शन पहले हुआ करते थे जो अभी यहाँ से रिमूव हो चुके हैं, हट चुके हैं। अगर हम यहाँ पर रेवेन्यू पर भी क्लिक करें तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके से लिख कर आ रहा है, समथिंग वेंट रॉन्ग लिख कर आ रहा है। यहाँ पर आपका रेवेन्यू भी नहीं दिखाई दे रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, कंटेंट पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपका कंटेंट यहाँ पर शो कर रहा है, बाकी सब चीज़ यहाँ पर आपको अच्छे तरीके से दिखाई दे रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं अच्छे तरीके से आपके फ़ोन के अंदर जितने भी आपने वीडियो अपलोड किए हैं सब चीज़ दिखाई दे रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रहा है, जब भी आप डैशबोर्ड पर क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों सिर्फ subscriber दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपका व्यू, watch time, subscriber और रेवेन्यू ये सब चीज़ें यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। तो क्या इसका मतलब यह है कि आपने अपने यूट्यूब चैनल पर कुछ ऐसे गलती कर दी है जिसके वजह से आपके yt studio में ये चार ऑप्शन गायब हो चुके हैं। तो दोस्तों अब ये सवाल आता है कि क्या आपकी गलती की वजह से इस तरीके का प्रॉब्लम हुआ है? क्या आपने अपने यूट्यूब चैनल पर कुछ ऐसी गलती कर दी है जिसकी वजह से यहाँ पर आपके व्यू नहीं दिखाई दे रहे हैं, आपके watchtime दिखाई नहीं दे रहे हैं, आपके subscriber यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहे हैं और ना ही आपके यूट्यूब चैनल पर यहाँ पर रेवेन्यू दिखाई दे रहा है। जो भी आप अर्निंग कर रहे हैं वो सब चीज़ यहाँ पर आपके दिखाई नहीं दे रहा है। बस इस तरीके का इंटरफेस आपके फ़ोन के अंदर दिखाई दे रहा है। तो आखिर ये गलती क्या है जिसकी वजह से हमारे yt studio में इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है? तो दोस्तों मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि यूट्यूब पर हर रोज़ डेली बाय डेली बहुत सारे वीडियो अपलोड होते रहते हैं और यूट्यूब हमेशा अपडेट करते रहता है। जो अपडेट आते रहते हैं, आप लोगों ने आए दिन देखा भी होगा कि यूट्यूब का नया नया अपडेट आते रहता है। तो उसमें होता क्या है कि कुछ बग की वजह से, मतलब कुछ त्रुटि हो जाती है, कुछ एरर हो जाता है, जिसकी वजह से काफ़ी यूट्यूबर के, काफ़ी क्रिएटर्स के yt studio में कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये यूट्यूब की तरफ से इस तरीके का प्रॉब्लम आया हुआ है और ये जो प्रॉब्लम है ना वो 24 घंटे के अंदर में ऑटोमेटिकली सही हो जाएगा। आप लोग घबराइएगा मत और घबरा कर आप लोग बिल्कुल अपने yt studio में या अपने यूट्यूब चैनल में किसी भी प्रकार का छेड़छाड़ वगैरह मत कीजिएगा, जैसा है वैसा रहने दीजिएगा। 24 घंटे के अंदर में आपके yt studio में यहाँ पर आपके व्यू दिखाई देने लगेंगे, watch time दिखाई देने लगेगा, subscriber भी दिखाई देने लगेगा और आपका रेवेन्यू भी यहाँ पर दिखाई देने लगेगा। तो ये सिर्फ दोस्तों यूट्यूब के बग की वजह से हुआ है और ये प्रॉब्लम भी आपके 24 घंटे के अंदर में सॉल्व हो जाएगा और आपके yt studio में आपका पूरा का पूरा डिटेल्स यहाँ पर शो करने लगेगा। अगर दोस्तों आप यहाँ पर अगर एनालिटिक पर क्लिक करते होंगे तो कुछ ऐसा ही दिखाई देता होगा। तो ये भी चीज़ें दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर 24 से 48 घंटे के अंदर में ठीक हो जाएगा। अगर आप रेवेन्यू पर क्लिक कर रहे होंगे तो इस तरीके से प्रोसेसिंग लिखने के बाद समथिंग वेंट रॉन्ग लिख कर आता होगा, तो ये भी प्रॉब्लम दोस्तों बहुत ही जल्द ठीक हो जाएगा। तो आपको कुछ भी नहीं करना है। ये अभी के अभी एक घंटे पहले इस तरीके का प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ है। मैंने भी जब अपने yt studio को ओपन किया तो सबसे पहले यहाँ पर देखा तो कुछ ऐसा इंटरफेस मुझे देखने को मिला, तो मैं भी घबरा गया था। फिर मैंने सोचा इसके बारे में जब पढ़ा, गूगल पर जाकर पढ़ा, यूट्यूब पर जाकर देखा, तो काफ़ी लोगों ने इस बारे में बात किया कि ये एक यूट्यूब का बग है जिसकी वजह से इस तरीके का प्रॉब्लम हर यूट्यूबर के yt studio में देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों आप लोग घबराइएगा मत, आपके yt studio का ये प्रॉब्लम बहुत ही जल्द ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों में से काफ़ी लोग इस चीज़ को देखकर तो घबरा गए होंगे, तो इसलिए मैंने सोचा कि इस टॉपिक पर वीडियो बनाकर आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए ताकि आप इस चीज़ को देखकर घबराए नहीं। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा कर रखिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा। चलिए फिर मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए। बाय।